सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel Agrotech and review को किसानी संबंधित सूचनाएँ यूट्यूब पर सबसे पहले पाने के लिए।
नमस्कार किसान साथियों, एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Agrotech and review में। किसान साथियों, आज का विषय है उड़द की कुछ ऐसी किस्मों के बारे में जानना जो कि कई तरीके के रोग अवरोधी किस्म है, साथ ही अच्छा उत्पादन देने में सक्षम है। तो आज हम इन्हीं प्रमुख वैरायटियों की बात करेंगे, जानेंगे। तो अंत तक वीडियो देखते रहिए एवं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि किसानी संबंधित सूचनाओं से मैं आपको अवगत करा सकूँ। इस लिस्ट की जो किस्में हैं वो कई तरीके के रोग अवरोधी किस्में हैं, साथ ही मुख्य रूप से ये पीला मोज़ेक रोग अवरोधी किस्मों के बारे में इस वीडियो में बताया गया है। जो लिस्ट है ये इस वर्ष के मौसम एवं क्लाइमेटिक कंडीशंस को देखते हुए बनाई गई है। इस श्रेणी में जो पहले नंबर पे आती है वो वैरायटी है टी नाइन, जो कि 70 से 80 दिन में पककर तैयार होती है, साथ ही 6 से लेकर 8 क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक की उत्पादन देने में सक्षम है। एक प्रमुख बात, इसमें पीला मोज़ेक रोग नहीं लगता, ये पीले मोज़ेक रोग की अवरोधी किस्म है। दूसरे नंबर पर हम बात करेंगे नरेंद्र उड़द वन की, जो कि 70 से 80 दिन में पककर तैयार होती है, साथ ही 8 से 10 क्विंटल प्रति हेक्टेयर की दर से उत्पादन देने में सक्षम है। ये कई तरीके के रोग अवरोधी किस्म है, खासकर पीला मोज़ेक रोग अवरोधी किस्म है। तीसरे नंबर पर आता है किसान साथियों आज़ाद उड़द वन, जो कि 70 से 75 दिन में पककर तैयार हो जाती है, साथ ही 8 से लेकर 10 क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक का उत्पादन देने में सक्षम है। किसान साथियों, यह भी पीला मोज़ेक रोग अवरोधी किस्म है, साथ ही अन्य कई तरीके के रोग अवरोधी किस्म है। चौथे नंबर में बात करूंगा उत्तरा की, जो कि 80 से लेकर पिचासी दिन के भीतर भीतर पककर तैयार हो जाता है, साथ ही 8 से लेकर 11 क्विंटल प्रति हेक्टेयर की दर से उत्पादन देने में सक्षम है। यह भी पीला मोज़ेक रोग अवरोधी किस्म है। इस श्रेणी में पाँचवें नंबर पर है आज़ाद उड़द वन, जो कि 70 से लेकर पिचहत्तर दिन के भीतर भीतर पककर तैयार होता है, साथ ही 10 से लेकर 12 क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक की उत्पादन देने में सक्षम है। साथ ही इसमें पीला मोज़ेक रोग और अन्य तरीके के रोग अवरोधी किस्म है। किसान साथियों, ये काफ़ी अच्छी वैरायटी है और हाइब्रिड वैरायटी भी मानी जाती है। बात कर लेते हैं शेखर टू की, जो कि 70 से लेकर 80 दिन के भीतर भीतर पककर तैयार होती है, साथ ही 10 से लेकर 12 क्विंटल प्रति हेक्टेयर की दर से उत्पादन देने में सक्षम है। यह भी पीला मोज़ेक रोग अवरोधी किस्म है, साथ ही अन्य तरीके के रोग अवरोधी किस्म है। सातवें नंबर के पायदान की बात करूं तो I P U two forty three है, जो कि 70 से लेकर पिचहत्तर दिन में पककर तैयार होती है, साथ ही 10 से लेकर 12 क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक का उत्पादन देने में सक्षम है। यह भी कई तरीके के रोग अवरोधी किस्म है और काफ़ी अच्छी किस्म यह मानी जाती है। इस किस्म का सबसे ज़्यादा उपयोग उत्तर प्रदेश में किया जाता है। आठवें नंबर पर बात करूंगा सुजाता की, जो कि 70 से लेकर पिचहत्तर दिन में पककर तैयार होती है, साथ ही 10 से लेकर 12 क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक का उत्पादन देती है। वहीं ये पीला मोज़ेक रोग अवरोधी किस्म है और इस किस्म का अधिकतम उपयोग उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार जैसे बेल्टों में किया जाता है।
आखिरी किस्म है मास 479 जो कि 70 से लेकर पिचहत्तर दिन में पककर तैयार होती है, साथ ही 10 से लेकर 12 क्विंटल प्रति हेक्टेयर तक का उत्पादन देने में सक्षम है। ये भी कई तरह के रोग अवरोधी किस्म है, साथ ही पीला मोज़ेक रोग अवरोधी किस्म है। आखिर में यही कहना चाहूँगा किसान साथियों कि इस वर्ष बीज का चयन सावधानी से करें। जो बीज आपके क्षेत्र, आपकी मिट्टी और वातावरण के अनुकूल है, उसी का प्रयोग करें, जिससे कि आपके उत्पादन में कोई गिरावट ना आए। बाकी यही थी इस वीडियो की सूचना। अंत तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें एवं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर लौटूंगा। जय हिंद, जय भारत।